हेलो, आप सबका मेरे चैनल Spreading Law gyan में स्वागत और अभिनंदन है। मैं आज आपको आईपीसी की एक इम्पॉर्टेंट प्रॉब्लम जो कि यूपीजे 2006 में पूछी गई थी पूछ रही। अगर आपको इसका उत्तर पता है तो इनबॉक्स में जाकर टाइप करिए और नहीं पता है तो मेरी पूरी वीडियो वॉच कर लीजिए। और एक क्लब का जिसका वह सदस्य था था छाता चोरी करना चाहता है। उसने अलमारी खोली और एक छाता लेकर चला गया, किंतु छाता वास्तव में अ का ही था जिससे उसे एक सप्ताह पहले खो दिया था। विवेचना कीजिए कि क्या अ ने कोई अपराध किया है। क्या कह रहा है, अ एक क्लब से जिसका वह सदस्य था छाता चोरी करना चाहता है और अलमारी खोली, एक छाता लेकर चला गया, किंतु वह छाता वास्तव में अ का ही था जिसे वह एक सप्ताह पहले खो दिया था। विवेचना करिए कि अ ने क्या अपराध किया। आइए देखिए प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या कह रहा है। प्रस्तुत समस्या धारा 378 से संबंधित है जिसमें चोरी को परिभाषित किया गया है। क्या कह रहा है कि जो ये समस्या है ये 378 से संबंधित है जिसमें चोरी को परिभाषित किया गया है। धारा 378 चोरी, जो कोई किसी व्यक्ति के कब्जे में से उस व्यक्ति की सहमत के बिना कोई जंगम संपत्ति बेईमानी से ले लेने के आशय से ले लेने के लिए हटाता है तो वह चोरी करता है। क्या कह रहा है, जो कोई किसी व्यक्ति के पोजीशन में से उस व्यक्ति की कंसर्ट के बिना कोई जंगम संपत्ति बेईमानी पूर्वक ले लेने के आशय से ले लेने के लिए हटाता है तो वह चोरी करता है। क्या कह रहा है, किसी व्यक्ति के कब्जे में से उस व्यक्ति की सहमत के बिना कोई जंगम संपत्ति बेईमानी से ले लेने के आशय से ले लेने के लिए हटाता है तो वह क्या करता है, चोरी करता है। प्रस्तुत समस्या में अ क्लब से जिसका कि वह सदस्य था चोरी छाता चोरी करना चाहता है, उसने अलमारी खोली और एक छाता लेकर चला गया, किंतु वास्तव में छाता उसी का था जो कि वह कुछ दिन पहले उसने खो दिया था। प्रस्तुत मामले में अ क्लब की अलमारी से छाता निकालता है और छात, छाता इस मामले में चोरी का विषय है और चल संपत्ति की परिभाषा के अंतर्गत आता है। छाता क्लब के कब्जे में था और चोरी करने के आशय से कब्जे के विरुद्ध अपराध, जो चोरी करने का आशय हो कब्जे के विरुद्ध अपराध है, न कि स्वामित्व के विरुद्ध। सॉरी, क्या कह रहा है कि जो आ है वह क्लब की अलमारी से छाता निकालता है, क्योंकि जो छाता है चोरी की विषय है और चल संपत्ति है और छाता क्लब के कब्जे में है और जो चोरी का अपराध है, ये कब्जे के विरुद्ध होता है, न कि स्वामित्व के। इसके अतिरिक्त जो अ है वह छाता अलमारी से लेने के लिए उसे हटाता है। अतः प्रस्तुत मामले में चोरी के चारों आवश्यक तत्व पूरे होते हैं, किंतु एक महत्वपूर्ण तत्व है कि चोरी करने के लिए वह बेईमानी पूर्वक आशय होना चाहिए। बेईमानी को धारा 24 में परिभाषित किया गया है, जिसके अनुसार बेईमानी से तात्पर्य सदोष लाभ और सदोष हानि से है। क्या कह रहा है कि 24 में बेईमानी को परिभाषित किया गया है, बेईमानी से तात्पर्य सदोष लाभ या सदोष हानि से है और सदोष लाभ और हानि को धारा 23 में परिभाषित किया गया है। इसके अनुसार सदोष लाभ का तात्पर्य विधि विरुद्ध साधनों द्वारा एक ऐसा लाभ जिसका हकदार व्यक्ति हकदार नहीं है। क्या कह रहा है कि सदोष लाभ का तात्पर्य है कि विधि विरुद्ध साधनों द्वारा ऐसा लाभ जिसका कि हकदार व्यक्ति हकदार नहीं है। और सदोष हानि का तात्पर्य एक ऐसी हानि से है जिससे हानि उठाई है, वह हानि उठाने के लिए हकदार नहीं था। इस मामले में जो अ है वह छाता चोरी करने का आशय था, उसने अलमारी खोली और छाता को लेकर चला गया। यहाँ पे जो अ है वह चोरी करने के अपराध के लिए दायी होगा, क्योंकि जो छाता प्राप्त हो सकता था कि अ को सदोष लाभ नहीं हो। क्या कह रहा है इस मामले में हो सकता है कि अ को सदोष लाभ न हो, लेकिन छाता लेने से क्लब को सदोष हानि होती है, अतः अ का बेईमानी पूर्वक आशय था। क्या कह रहे हैं इस मामले में छाता चोरी करने का उसका आशय था, उसने अलमारी खोली और छाता को हटाया, यद्यपि छाता अ का ही था जो कि चोरी हो गया था, तो छाता प्राप्त हो, हो सकता है कि अ को कोई लाभ नहीं हुआ हो, लेकिन जो छाता लेके चला जाता है तो क्लब को सदोष हानि होती है, इसलिए अ का बेईमानी पूर्वक आशय था। प्रस्तुत मामले में अ चोरी के करने के आशय के लिए छाता लेने के कारण चोरी के लिए वह दोषी होगा। क्या कह रहा है कि इसका आशय था चोरी करने का और छाता लेने के कारण वह चोरी के अपराध के लिए दोषी होगा। इस मामले में क्या था कि अ क्लब में जिसका वह सदस्य था चोरी करने करना चाहता है और अलमारी खोलता है, एक छाता लेकर चला जाता है, किंतु वास्तव में छाता उसी का था जो कि एक सप्ताह पहले खो गया था। यहाँ पे जो उसी का छाता था, इसलिए उसे हो सकता है कि सदोष कोई लाभ नहीं हुआ हो, लेकिन जो क्लब है उसको सदोष हानि हुई थी, क्योंकि जो चोरी का अपराध होता है वह कब्जे के विरुद्ध होता है, स्वामित्व के विरुद्ध नहीं होता। इसलिए अ को बेईमानी पूर्वक आशय था अ का, इसलिए वह जो है चोरी के अपराध के लिए दोषी होगा। इस तरह मैंने आपको प्रॉब्लम बताई, प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताया। ऐसी ही अच्छी अच्छी प्रॉब्लम के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए। ठीक है, धन्यवाद, thank you.